है ब्रीवन मैं महन पांडे आप लोग अपने यूटूब चैनल के सी आई टैली स्पेस्लिस्ट में एक बार फिर से हर्दिक स्वागत और अविनंदन करता हूं मैं आशा करता हूँ कि आप लोग स्ष थोंगे मस्त होंगे जैसा कि आप लोगो मालूม है मेरे दोरा आपको कंप्यूटर कोर्स प्रोवाइट कराया रहे हैं जिसमें मैं अभी बेंसिक कुर्स में प्रैक्टिकल क्लासे है कर रहा हूँ और आज मैं लास्ट वीडियो के आगे continue करूंगा जो कि मेरी लास्ट वीडियो wordpad पर थी wordpad का part 1 मैंने उसमें दिया था आपको basic पूरा wordpad का बताया हुआ था आज उसे के आगे continue करूंगा मैं तो wordpad के window पर चलने से पहले मैं एक बार आपसे request करूंगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती हो यूसफुल लगता हो तो वीडियो को आप लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के पास सेर जरूर करें जिससे इन वीडियो का लाप आपके फ्रेंड्स को प्रा पेट का पार्ट अब विंडो क्या है, फाइल नेम, फाइल एक्स्टेंशन क्या है, तथा फाइल मेन्यू के बारे में हमने अलग-अलग टैप में डिवाइड किया गया है, यसे क्लिप बोड टैब है, फॉन टैब है, पैराग्राफ टैब है, इंसर्ट टैब है, एडिटिंग टैब है, तो सबसे पहले हम क्लिप बोड टैब को जानेंगे, और डीपली इसको समझेंगे, वैसे क्लिप बोड टैब को आपको पहले पीछे की classes में बताया जा चुका है clickboard type जो मैं आज बताने जा रहा हूँ ये कुछ नई चीजे नहीं है आपके लिए because notepad, paint in some में आपने इसके बारे में जानकर इलीव हुई है जैसा इसमें जो options हैं cut, copy and paste तो हम एक एक करके समझते हैं जैसे कि हम यहाँ कुछ टाइप कर लेते हैं हमने टाइप कर दिया चैनल का नेम लिख दिया मैंने KCI टालेइस पेसलिस्ट तो आप देखेंगे यहाँ पर अभी आप देख पा रहे है cut और copy दोनों highlight नहीं है means active नहीं है जो sentence, line या paragraph सेलेक्ट करना है shortcut के माध्यम से भी सेलेक्ट कर सकते हैं या जहां तक हमें selection लेना वहां के last में हम cursor को रखते हैं और अपने mouse की button को click करते हैं और ऐसे ही drag कर देते हैं तो selection हो जाता है हम क्या करते हैं आप देख पा रहे हैं cut, copy दोनों ही active हो गया तो cut हम करते हैं यदि हमें अपने इस sentence को या लिखे हुए जो ये words है जो मेरे channel का name है KCI Tally Specialist इसको हम यहां से अलग जगे पर रखना चाते हैं तो इसको हम cut करते हैं means यदि location हमें change करना है यहां से इसका तो हम इसको cut कर लेते हैं अब देख पा रहे हैं cut कर लिया हमने हम enter करते हुए नीचे आएंगे हम कहीं भी अपने insertion point को ले जा करके यहां बीच में हम ले आ रहे हैं insertion point को और हम चाहे हैं तो यहां पर जा करके paste करेंगे paste means होता है चिपकाना यहां पर paste हो करके आ गया जो हमने cut matter लिया हुआ था अब हम copy देख लेते हैं यदि हम इसको select करते हैं और इसको copy कर लेते हैं copy means इसका एक image create हो गया इसका duplicate हो गया अब हम उसको यहां top left में paste करना चाहते हैं हुबहू के सी आई टैली स्पेस्लिस जैसा लिका हुआ है इसका just copy हमको यहां paste करना में हाँ क्लिक करते हैं तो इस तरह से cut और copy हम use करते हैं यदि हमें cut करते हैं यदि हमें अपने text word या line या paragraph का location चेंज करना है तो उसको हम select करके cut कर लेते हैं और फिर other location में ले जाकर के paste करके उसको चिपका देते हैं copy करने का मतलब यदि हमें अपने उस matter का duplicate रखना है सेम वैसे ही हमको अलग जगे पर रखना है तो हम उसको select करते हैं और copy करते हैं फिर paste के माद्धिम से वहाँ ले जाकर के हम paste कर देते हैं तो यह हो गए आपका cut copy paste अब हम यहाँ देख पा रहे हैं paste के नीचे एक triangle बना हुआ है इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ दो option है paste and paste special यहाँ से paste करें same work होगा जो हमारा copy किया हुआ matter था उसको हम बार बार repeat and repeat paste कर सकते हैं paste के माद्धिम से अगला option है आपका paste special तो paste special को करने से पहले हम इसको थोड़ा सा format कर लेते हैं जब हैं full format करके wrist text इसको हम बना लेते हैं थोड़ा सा size को grow करेंगे यहां से text को color provide करेंगे और highlight वगरा भी करना चाहें या italic करना चाहें तो हम यहां से कर सकते हैं अब हम क्या करते हैं select इस तरह से हमारा text हो गया है इसका हम selection लेते हैं यहां से और इसको हम जाकर के यहां से copy कर लेते हैं आप चाहें तो हम इसी window में करें नहीं तो हम यहां से जाते हों और एक new विंडो ले लेते हैं इस तरह से अब हम चलते हैं पेस्ट इसपीशल को use करते हैं जो हमने copy किया major है वो हम यहां से आते हैं पेस्ट इस्पसल आप जानने पेस्ट का सॉर्टकट कंट्रोल वी होता है और पेस्ट इस्पसल का सॉर्टकट अल्ट कंट्रोल वी होता है यहां पेस्ट इस्पसल पर क्लिक करते हैं तो इस्पसली पेस्ट करने के लिए आपको चार टाइप के आपसंस दिख रहे हैं वर्ट चलते हैं सबसे पहले नीचे से paste करके start करते हैं एक इक step आपको बताते चलते हैं unformatted text format में इसको paste करना चाहते हैं okay करेंगे तो without formatting अभी आपने देखा था KCI टैले specialist को हमने उसका font को grow भी किया था colorful किया था italic किया हुआ था उसके बाद मैंने copy किया था अब आप देख पा रहे हैं यहाँ एकदम normal font आ गया जिससे हम text document notepad में use करते हैं उस तरीके से हम enter करते हुए थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे और फिर हम चलते हैं यहां से paste special पर क्लिक करते हैं फिर से paste special का यह dialogue आ गया जिस एक बार हमने copy किया जो की full format करके और उसको हम special तर format okay करेंगे तो देखिए complete format होकर के आपके सामने यह present हो गया है फिर हम यहां से नीचे एंटर करते हुए नीचे आ जाते हैं दो तरीके से आपने देखा जब हमने unformatted text को paste करा तो इस तरह से paste होकर किया और जा हमने रिस text format में paste किया तो जैसा हमने copy किया था उस तरह से आ गया अब हम चलते हैं उसके नीचे अगला option जो इसमें है पेस्ट इसल में उस पर हम click करते हैं और डायलोग आ जाता है इसमें अगला है पिक्चर मेटा फाइल का मिन्स क्या है पिक्चर मेटा फाइल पर हम click करते हैं तो मेटा फाइल मिन्स पिक्चर जो हम कोई भी लेते हैं तो वो एक box में होता है मतलब वो selected एक box की तरीके से होता है जिसको हम drag करके छोटा बड़ा कर सकते हैं मेटा फाइल फाइल में आ जाता है पिक्चर की तरीके से यहां से ok करते हैं आप देखें picture box में आ गया है हम elevator को हैंगे जब हम wordpad पर हैं तो यह display as icons highlight है means unformatted के साथ यह highlight नहीं एक्टिब नहीं है रिस टेक्ट के साथ यह active नहीं है picture metafile के साथ यह active नहीं है means wordpad के ही format में active है कहने का मतलब यह है यह दिहां अपने जो selected matter है या जो हमने copy किया matter है अपना उसको हम icon के रूप में paste करना चाते हैं wordpad के तो हम यहां से display as icons कर लें और यहां से ok कर दें आप देख पाएंगे यह icon आ गया wordpad का means आपका जो यह KCI telly specialist हमने लिखा हुआ है दो बार और copy किया है वो इसके अंतरगत आ गया अगर हम यहां double click कर देंगे तो एक अलग window में वो आपका open हो करके आ जाएगा तो type option अलग अलग तरीके से paste कर रहा है means paste special हो रहा है यह unformatted text एक बार हमने full format करके copy कर लिया उसको हम without formatting में भी paste कर सकते हैं formatted text में भी paste कर सकते हैं picture metafile में से paste कर सकते हैं तता हम इसको icon के रूप में भी paste कर ले जाते हैं तो यह चारो option हुए अभी आप देख पारें एक option है paste link तो paste link का क्या use है अभी highlight नहीं है तो इसको highlight करने के लिए हम क्या करते हैं आप देखेंगे जैसे हम किसी भी application को open कर ले यदि हमें किसी other file के matter को बार बार इसमें use करना हो तो हम उसका एक link बना करके रख लेते हैं तो और उस link को हम paste link के माध्यम से paste कर लेते हैं अपनी file में ह हम यहां चले आते हैं जैसे हमने MS word open कर लिया हम आपको MS office जब पढ़ाएंगे तो उसमें जो पहला application पढ़ाएंगे वो MS word पढ़ाएंगे Microsoft word इसमें हम क्या करते हैं picture insert कर लेते हैं हाला कि हम कोई saved file भी ले सकते थे लेकिन हमने एक ऐसा ही file ले लिया है यहां से हमने एक image ले copy कर लिया और इस file को हमने यह से minimize कर लिया अब हम चलते हैं paste special पर और paste link देखते हैं तो highlight हो जाता है अब देख पा रहे है यह active हो गया means यहां से हम जो अपनी file हमने open की है जिस file के हमें बार-बार आव सकता पढ़ेगी उसको हम यहां से उसका एक link paste कर लेते हैं आप देख प okay करके paste कर सकते हैं देखिए महेंदर कुमार राम से आ गया इस पर अगर हम double click कर देते हैं तो just हमारी file खुल जाती है जो हमने यहां पर link किया हुआ है आप देखे हम बाहर भी कहीं click कर दे फिर हम इस पर आते हैं double click कर देंगे just हमारा वो file खुल जाएगा जिस पर हमने काम कि है तो इस तरह से हम link को भी paste कर सकते हैं जिस file के हमें बार बार अबसकता होती है उसका link बना करके हमें आपर paste कर सकते हैं wordpad के paste special option के माध्यम से तो आपने देखा कि यह paste special option कितना powerful और कितना ही useful है और कितने special तरीके से यह options को paste करता है तो यह होगे आपका paste option I hope आपको clipboard tap completely सम में आया होगा cut का क्या use है copy का क्या use है paste का क्या use है और paste special जो है वो कितना useful है इसका आपको complete knowledge हुआ होगा अब हम देखते हैं font tab जो अगला tab है clipboard के बाद हम क्या करते हैं select all करते हैं और इसको delete कर देते हैं हम normally control भी करके paste कर लेते हैं जो अभी मैंने link paste किया था तो मेरा नाम हम लिख करके आ गया महेंद्र कुमार इसमें हम और आगे कुछ लिखना चाते हैं तो हैं हम लिख सकते हैं KCI Tally specialist अब ध्यान देंगे font tab पर जब हम अपना wordpad document open करते हैं तो default तरीके से जो font size और font लगा होता है वो है कैलिवरी और font size जो है 11 यह default font size है जो इसमें लगा हुआ ह होता है अब हम एक एक करके चेक करेंगे और उसको यूज करेंगे उसका यूज क्या है वो हम बताएंगे आपको font type को use करने के लिए हमें selection की जरूरत होगी without selection कोई काम यहां चुकिए हम अलग अलग तरीके से format कर सकते हैं एक एक character का हम अलग अलग formatting कर सकते हैं सो हमें selection total select कर लिया है अब हम यहां चलते हैं और यहां से हम font को परिवर्थित करते हैं उससे पहले हम क्या करते हैं size थोड़ा सा बढ़ा करते हैं यहां अगर हम count देख करके यहां 72 जो है सबसे large size इसमें अगर हम इससे maximum भी करना चाहें तो हम यहां type कर सकते हैं इस तरह से हमने type किया और enter किया तो यह size बढ़ जाएगी जबकि हमें अगर count देख करके ना बढ़ा करना हो हम direct grow करना चाहते है font को तो side में आप देख पा रहे है grow font है यहां से directly हम font को grow करा सकते हैं तो अभी मैं इसको बताता हूँ आपको थोड़ा सा मैंने font को बढ़ा किया 48 size में कर लिया font size और यहां से हम चलते हैं font को change करते हैं कोई भी font हम use करना चाहते हैं जैसे हम इस font को use करना चाहते हैं आप देख पा रहे हैं font हमने change किया तो यह अलग format में आपका आ गया हम इस font को हटा करके कोई normal सा font use करना चाते हैं तो हम यहां से font ले लेंगे देखे normal format में आ गया और वो थोड़ा bold format में था विकास हमें अभी आगे bold use करना है तो हम जब bold text style ही bold ले लेंगे तो फिर हम bold नहीं कर पाएंगे तो हम यहां से देखते हैं यहां से हमने कोई भी font आप यहां अगर आपके यदि आपके system में हिंदी font installed है तो आप हिंदी में भी कर सकते हैं इंगलिस में कर सकते हैं जो कोई भी font हो आप देखें हिंदी में मैं कर दिया यहां से कोई भी font style आप चुन सकते हैं जो font आपके system में installed होगा हम नीचे आ करके यहां से हमने times new roman कर लिया normal font style है यहां से हम चलते हैं font की size को बढ़ा घटा सकते हैं so आप देख पा रहे हैं हमने font को थोड़ा सा छोटा कर लिया यहां से हम font को grow करा सकते हैं इस तरह से हम click करते जाएंगे तो font बढ़ता चला जाए ग्रो होता जाएगा और उसका count side में लिखता जाएगा कि यह किसनी size में गया हुआ है और यहां से हम shrink font करते हैं मतलब उसको चोटा करते हैं जितना grow हुआ है वो shrink चोटा होता चला जाएगा तो इस तरह से हम grow करते हैं और इस तरह से हम उसको shrink करते हैं अब हम bold करके देखते हैं यहाँ पर बी पर click कर देंगे तो जो भी font आपने चुना होगा उसमें bold style लग जाएगा bold style देखिए कभी-कभी ऐसा होता है जैसे हम bold font ले लेते हैं जैसे यह font bold है इस bold font को लेने के बाद हम bold लगाएंगे और active इसको use करेंगे या इसको हटाएंगे यहां से कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा because font की style ही bold है मतलब font जो आपने चुना है वो bold format में ही है ऐसा font हम चुनते हैं नॉर्मल format में है फिर हम उस पर bold को use करेंगे तो आप देखेंगे font healthy हो गया, bold हो गया हम bold को यहां से हटा सकते हैं italic करेंगे तो font तिरचा हो जाएगा थोड़ा सा skew format में चला जाएगा यह यहां से हम font में अपने underline प्रवाइड कर सकते हैं जितना हमने select किया है अब हम करते हैं क्या यहां से अभी underline हम अटाते हैं और font को हम थोड़ा सा छोटा करते हैं यहां से और हम क्या करते हैं अलग-अलग font पर हम अलग-अलग underline का color देते हैं जैसे हमने इसको select किया हमने यहां से इसको bold कर लिया अब देख पा रहे हैं केवल महेंदर ही बोल्ड हुआ है और कुमार पांड़े सब नॉर्मल में ही है विकाज हमने इतना ही selection लिया हुआ है अब हम क्या करते हैं यहां से इसको color दे देते हैं font को हमने color दिया और अगर हम underline लगाते हैं तो वो red color जिस color में आपका font होता है उसी color में इसमें underline लग क्या आता है अब हम चलते हैं अगले को हम select करते हैं आप देख पा रहे हैं हमने कुमार को select किया हम इसको italic format में करते हैं और इसमें हम अलग color डालते हैं हमने इसको green कर लिया अगर हम underline provide करते हैं तो यह green underline देगा तो इस तरह से हम अलग-अलग style अलग-अलग color अलग-अलग तरीके से use कर सकते हैं आप देख पा रहे हैं बीच में है आपका ABC करके एक cut लगा हुआ है जिसको track through line बोलते हैं यहां से बीच में एक line draw करते हैं यहां click करेंगे तो आप देख पा रहे हैं बीच में line draw हो गया है अगर इस font का हम color बदल देते हैं तो font और line एक ही format में आ जाएगा तिस तरह से हम अलग-अलग formatting में format कर सकते हैं अलग-अलग effect provide कर सकते हैं अपने text पर अब हम क्या करते हैं इसमें आप देख पा रहे हैं जैसे यहां लिखा है x2 लिखा हुआ है और x square लिखा हुआ है दोनों का use क्या है एक होता है sub script और एक होता है super script जैसे हम यहां पर tm लिख देते हैं हमने लिख दिया अब हम चाहते हैं यह tm जो है थोड़ा सा उपर आ जाए तो उसके लिए हम यहां पर super script को use करते हैं ट्रेड मार्क लगाने के लिए आप देख पा रहे हैं इस तरह से ऐसे ही अगर हम इसको नीचे ले जाना चाहते हैं तो हम यहां से super script को हटाएंगे और यहां से sub script लगा देगे आप देख पा रहे हैं नीचे आ गया तो कहने का मतलब है यदि हमें font को line में नीचे की तरफ करना है तो हम sub script का इस्तमाल करते हैं और अगर हमें उसको font से उपर की तरफ ले जाना है तो हम उसमें super script का इस्तमाल करते हैं आप देखें जैसे हमने लिख लिया x और 2 डाल दिया हमने, x2 लिखा हुआ, इसको हम थोड़ा सा grow कर लेते हैं font को, फिर आपके समझ में आएगा, जैसे ये x2 हमने लिख लिया, और अब हम क्या करते हैं, इस 2 को हम select करते हैं, यदि हम सब script करते हैं, तो x2 बन जाएगा इस त require हो जाएगा, I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा, अगर हम highlight करना चाते हैं से heading को highlight किया जाता है, highlighter का इस्तमाल हम करना चाते हैं, तो ये highlight होता है, text highlighter है, इसके माध्यम से हम highlight कर सकते हैं अपने text को, आप देख पा रहे हैं, इस तरह से पुरा text highlight कर दिया जाएगा highlighter के highlighter का basic use आप लोग जानते हैं, कि जो important word होते हैं, या important line होती है, heading होती है, उनको highlight करने के लिए हम highlighter का इस्तमाल करते हैं, तो ये है आपका font tap, I hope आपको font tap समझ में आया होगा, अब हम चलते हैं, paragraph टैप को देखते हैं, अब देख पा रहे हैं, खुछ paragraph हम ले लिए हैं यहां स करते हैं, और अब हम paragraph tap को एक एक करके देखते हैं, यह आपका indents है, यहां से indents को decrease किया जाता है, और यहां से indents को increase किया जाता है, indents क्या होते हैं, indent यह जो ruler में आपको symbol दिख रहा है, इसको हम indent कहते हैं, indents के माद्धें से अपने paragraph का, अपने ruler का tab अगरा की setting हम आसानी से कर पाते हैं, तो यहां से हम इसका use करेंगे, यहां से हम listing का work करते हैं, यहां से bullet provide करते हैं, यहां से हम line में spacing provide करते हैं, और यह alignment, अपने paragraph को align करने के लिए alignment का इस्तमाल करते हैं, left, center, right and justify, और यह होता है paragraph की setting के लिए, तो एक एक करके हम देखते हैं, हम पने paragraph को पहले select कर लेते हैं, और यहां से हम सबसे पहले, indent को increase, decrease करते हैं, आप देखें, यहां से हम indent को increase कर रहे हैं, आप देख रहे हैं, indent जैसे increase हो रहा है, आपका पूरा paragraph, जितना select किया हमने, पूरा move कर रहा है, यहां स से decrease करते हैं इसका use आपको अच्छे से समझ में आयागा जब हम इसमें bullets provide करेंगे तो यदि हमने number provide कर दिया आप ध्यान देंगे और अब हम क्या करते हैं मान लीजे हमें number two वाले paragraph को select करते हैं और इसको हम यहां से increase करते हैं इस तरह से increment इसको इधर-दर खिसका सकते हैं और यहां से हम decrease कर सकते हैं इस तरह से increase और decrease हम अपने paragraph को कर सकते हैं पराग्राप कब होता है अगर हम लिखे normally और enter प्रेस कर देते हैं तो paragraph change हो जाता है तो यहां से हम अपने paragraph को indents को increase कर सकते हैं और यहां से indents को हम decrease कर सकते हैं यहां से हम bullets की style को number style में परिवर्थित कर सकते हैं roman format में कर सकते हैं means listing हमें जिस तरीके से करना है उस तरीके से हम use कर सकते हैं आपके matter आपके paragraph के according यहां हम देखते हैं line spacing करना है तो जो हमने पूरा paragraph select कर रखा है यहां हम जाएंगे अगर हमें dead line का space है अभी आपका 1.15 का spacing है अगर हम only one चाहते हैं तो one line का gap आपका हो जाएगा spacing को हम बढ़ाना चाहते हैं तो one point five कर सकते हैं अगर और ज्यादा space बढ़ाना चाहते हैं तो हम two कर सकते हैं इस तरह से हम कर सकते हैं यहां से अगर इसको हमटा दें तो यह आपका देख रहे ना add 10pt point है यह pt point space after paragraph जो after paragraph जो space add था वो भी हट गया यहां से हम लगा देंगे तो paragraph के बाद के paragraph में थोड़ा सा gap बन जाएगा और यहां से line gap को हम कम कर लेंगे हमने 1 कर लिया 1 पे ज़्यादा घना हो रहा है तो 1.15 कर लेते हैं तो इस तरह से line की spacing और paragraph में spacing हम provide कर सकते हैं अब यह आप देख पा रहे हैं यह आपका left align है हम चाते हैं center में हो जाए तो आप देख पा रहे हैं सारे paragraph center format में हो गए जो आपका matter था last line का आप देखें पूरा center में आ चुका है means जब हम center line करेंगे तो जो पूरी line आपका पूरे ruler के size में आ रहा है वो तो आपका पूरा दिक्रा है जैसे उसमें कोई परिवर्टन ही नहीं हुआ हो लेकिन जो line complete नहीं था उसमें थोड़ा सा matter था एक दो word था वो आपका देखें बीच में आ गया विकाज जो alignment है वो center कर दिया गया है अगर हम left कर देते हैं तो देखिए वो लाइन या जो word है आपके वो left में आ गये है इसी तरीके से हम चाहें तो right align कर सकते हैं सारा matter आपका right में हो जाएगा आप देख पा रहे हैं पूरी line जो है full line जो आपके ruler में है उसमें तो आपको changes नहीं समझ में आ रहा है लेकिन जो last line है हर paragraph में उसमें words कम है तो वही आपके left right center हो रहे हैं आप देख पा रहे हैं हो रहा है पूरा paragraph लेकिन जो changes हो रहे हैं वो last line में आपको अच्छे तरीके से दिखाई बढ़ रहे होंगे हम right में ले जाकर कर देंगे अगर हम justify यूज करते हैं तो default style में आ जाएगा जो default style left है means चाहे हम left कर ले और चाहे हम justify करें तो justify करने का मतलब जो default style है वो लग जाएगी अब हम आते हैं paragraph पर आप देखे paragraph पर क्लिक करते ही paragraph की setting आ गई इसमें indentation है आपका left में 0.5 है जो space आपको दिया गया है 0.5 मतलब आधे इंच पर आपका paragraph start है और इसकी जो first line है minus 0.25 से means यहाँ जो gaping है उसको यह दिखा रहा है यहाँ से यहाँ तक की यहाँ से इसने start किया है हम चाहते हैं कि केवल हमें paragraph का setup देखना है तो अभी हम यहाँ से cancel करते हैं और यहाँ से हम bullets को हटा देते हैं फिर आपको paragraph अच्छे से समझ में आएगा हम चलते हैं select करते हैं paragraph को और यहाँ से paragraph setting को open करते हैं हम चाहते हैं जो left की setting हो वो 0 ना हो करके 0.25 हो जाए और जो line की setting है जो line है वो 0.75 हो जाए means 0.75 यह 0.25 के बाद लेगा ध्यान दीजेगा इसको मैंने इसलिए 75 किया है जिससे यह 1 पे आ जाए और spacing आपने पहले से दे रखा है और paragraph के बाद का space आप दे रखे हैं हम यहां से okay करते हैं आप देख पाएंगे यहां देखे 0.25 पर यह setup हो गया आपका indent का जो left format है और पहली line 1 पे आ गई means हमने 0.75 दिया था और 2.5 यह छोड़ चुका है पहले से और उसके बाद 75 यहां आ गया तो 1 पे आ गया पहली line पहली line का setup हमने यहां से हर एक paragraph में आप देख पा रहे हैं पहली line आपके 1 inches पर है और जो सारा left में इंडेंट की setting है वो 0.25 से है तो जैसा आपका use हो जैसे आप paragraph की setting करना चाह रहे हैं उस तरह से आप इस dialogue box के माद्दिम से use कर सकते हैं alignment आप left by default use कर रहे हैं right में हमने कुछ भी नहीं दिया अगर हम right में भी 1 inches कर दे तो आप देख पाएंगे 1 inches का यहां से gap हो जाएगा आप देखें यहां से यहां 1 inch आ गया चुकि 7.5 पर था यह और जब 1 inches किया तो 6.5 पर आ गया जो paragraph में आपका cursor था किवल उसी का setting हुआ अगर हम पूरे को select किये होते हैं अगर इसको में हाँ से undo कर दे और यहां जाए पूरे को select कर ले पूरे paragraph को और यहां जा करके हम right में वही one कर देते हैं तो आप देख पाएंगे तभी paragraph पर यह effect apply हो जाएगा तो इस तरह से अपने paragraph को हम set कर सकते हैं जैसे आपका uses हो उससाब से आप इसको use कर सकते हैं चलते हैं हम यहां पर एक option है tabs tabs को भी हम देखते हैं हमने अभी आप से बात किया था कि indents की setting हम tab के में जाकर के tabs की माद्धिम से indents की setting भी करते हैं तो यहां से tab को हम देखेंगे सबसे पहले हम क्या करते हैं default कर देते हैं इन सब paragraph को चाहे तो हम यहां से हटा दें और यहां पर जा करके हम justify format लगा देंगे और यहां से हम इन सब को zero कर देंगे इसे कोई भी problem ना आए सारे paragraph सही हो जाएंगे जो भी changes हमने किये हैं वो सारे changes हट जाएंगे और यहां से हम okay कर देते हैं आप देख पा रहे हैं paragraph में कोई भी setting नहीं है अब हम चलते हैं tabs की setting करते हैं तो हम इस paragraph को delete कर देते हैं अब यहां आप देख पा रहे हैं indents यहां है और यहां पर last point है जो indicate कर रहा है आपके page में ruler की setting कहां तक है हम यहां चलते हैं और tabs पर click कर देते हैं अब यहां हमें tab की एक stop position हमें देना होगा हम चाहते हैं कि tab का setting हम 2 पर कर दें 2 inches पर यहां से set कर देते हैं इसके बाद हम 4 पर करना चाहते हैं 4 करके set कर देंगे हम चाहते हैं 6 पर हो जाए positioning 6 पर हमने set कर दिया और यहां से हमने ok कर दिया आप देख पा रहे हैं यहां 2 पर set है 4 पर set है और 6 पर set है tab button हो था आपके keyboard में अगर हम tab प्रेस करते हैं अब हम direct 2 पर जा रहे हैं फिर हम direct पर जा रहे हैं फिर डारेक्ट हम 6 पर जा रहे हैं लेकिन इसके बाद आपका टैब का मुवमेंट जो होगा जो डिफाल्ड मुवमेंट होता है टैब का वो चलेगा मिंस 0.5 मतलब आधे इंच ये मूब करता है टैब आपका जहां तक रूलर की सेटिंग है उसके बाद फिर बैक करके आ जाएगा इस तरह से जहां हमने सेट अप किया वहां डारेक्ट जम करता है और नहीं तो उसका जो मूब पॉइंट है 0.5 वो वो मूब कर जाता है यह है टैब की सेटिंग जिससे हम टैब सेट करके कुछ भी मेंटर लिखना चाते हैं कि एक एक्जैक्ट पोजि हट गई अब हमारा टैब जो है 0.5.5 भी मूब कर रहा है तो टैब सेटिंग करके हमने टैब को अपने अनुशार हम मूब कर सकते हैं तो आई हो पैराग्राफ टैब भी आपको समझ में आया होगा तो आज की क्लास में आपने देखा क्लिबोर टैब फॉन टैब पैराग्र करते हैं और एक लास्ट वीडियो हम वड़ेट के लिए लकर का आएंगे जिसमें हम कंप्रीट वरड़े यहां को देंगे connects के लिए बस इतना मिलते हैं नेक्सक्त ने wordpad का अगला part ले करके तो जाने से पहले एक बार मैं कहूंगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अपने friends के पास share करें तो मिलते हैं next day अपने नए वीडियो के साथ तब तक के लिए thank you, जय हिन